पहला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट के माइंड में आता है कि सर हम ACCA कर तो लें और ACCA करने के बाद हमें जॉब कहाँ मिलेगा और इसको करने के बाद हम क्या बन सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए जानते हैं कि इसमें जॉब किस किस सेक्टर में है और हम बन क्या सकते हैं इसमें। हेलो एवरीवन, आज की वीडियो ये सभी स्टूडेंट के लिए है। अभी बहुत सारे स्टूडेंट का कहना था सर हम ग्रेजुएट हो चुके हैं या ग्रेजुएशन आपका रिजल्ट आना पेंडिंग है कुछ बच्चों का, और bcom ऑनर्स का जिनका रिजल्ट आ गया वो ये परेशान हो रहे हैं कि करियर में हमें क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो मैंने थोड़ा सा सोचा कि अब स्टूडेंट को इस चैनल पे आप सभी को साथ के साथ आफ्टर ग्रेजुएशन, क्योंकि हमारा मेन कोर का वर्क था कि हम सिर्फ ग्रेजुएशन तक आपको ग्रेजुएशन की स्टडी करवाएं, वो भी स्पेशली bcom के लिए। आफ्टर bcom हमें क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं, क्या ये फील्ड हमारे लिए बेटर है या नहीं है। तो मैं एक चीज पहले बता दूं, मैं आपको सारे कोर्सेज के बारे में एक-एक करके वीडियो में बताऊंगा। मैं ये नहीं बताऊंगा कि ये आपके लिए बेस्ट है, वो आप डिसाइड करेंगे कि which course is best for me, वो आप डिसाइड करेंगे अपने कैपेबिलिटी के हिसाब से, अपना इंटरेस्ट के हिसाब से वो डिसाइड करेंगे आप। हाँ, कहाँ कहाँ पे आपको क्या-क्या कोर्सेस है उसके बारे में बता देंगे। उसमें से एक कोर्सेज का नाम है that is ACCA। जैसे आप देख रहे हैं association of chartered certified accountant. Sir ये कोर्स क्या है, जैसे इंडिया के लेवल पे हमारा जो, अगर इंडिया के लेवल की बात करें तो ICAI हमारा जो कि करवाते हैं सर CA, ये भी चार्टेड अकाउंटेंट है, और ये चार्टेड अकाउंटेंट जो होते हैं वो ग्लोबल लेवल पे होते हैं। ग्लोबल लेवल का मतलब इस चार्टेड अकाउंटेंट ACCA बहुत सारी कंट्री में रिकॉग्नाइज है, तो वहां पे आपको बेनिफिट मिलता है। और ऐसा नहीं है ग्लोबल लेवल का मतलब आपको बाहर जॉब करने जाना है, हिंदुस्तान में भी काफी सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि बार-बार पूछते हैं कि सर क्या इससे हम फॉरेन में जा सकते हैं, किस कंट्री में है, नहीं है, वो सारी चीजें हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन ACCA क्या है और उसके बारे में डेप्थ समझेंगे। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले टाइम में मैं हर एक पॉइंट्स पे ऐसे ही कंपैरिजन वीडियो के साथ-साथ पहले मैं इंडिविजुअल वीडियो लिया हूं। तो सबसे पहली हम अगर चीज बात करें तो सर ACCA की अगर हम बात करें तो ACCA जो है हमारा वो टोटल 180 कंट्रीज यानी 180 कंट्री के अंदर रिकॉग्नाइज्ड है। चाहे आप सिंगापुर ले लो, चाहे आप मलेशिया ले लो, चाहे आप हांगकांग ले लो, चाहे आप दुबई ले लो, चाहे आप इंग्लैंड। बेसिकली ये कोर्स इंग्लैंड ने सबसे पहले, यूके ने सबसे पहले स्टार्ट किया था। उसके बाद जैसे जैसे हमारा ग्लोबलाइजेशन होता गया तो हमारा जैसे IFRS की जरूरत पड़ी, तो ये कोर्सेज बहुत सारी ऐसी कंट्री हैं जिनके पास अपना प्रोफेशनल अकाउंटिंग बॉडी नहीं है, तो वहां पे ACCA के अकॉर्डिंग वर्क किया जाता है।
तो transform into the global finance leader with ACCA। और आप कहां कहां 180 कंट्री में, कंट्री के बारे में आप ज्यादा डिटेल जानना चाहते हो तो किस किस कंट्री में वैलिड है आप गूगल कर सकते हो, इजीली आपको अवेलेबल मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट के माइंड में आता है कि सर हम ACCA कर तो लें और ACCA करने के बाद हमें जॉब कहाँ मिलेगा और इसको करने के बाद हम क्या बन सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए जानते हैं कि इसमें जॉब किस किस सेक्टर में है और हम बन क्या सकते हैं इसमें। तो अगर मैं बात करूं इसके अंदर जॉब के बारे में तो आप क्या-क्या बन सकते हो। तो सबसे पहले आप रिस्क मैनेजर बन सकते हो। Sir what is the risk manager? Risk manager का मतलब होता है पोर्टफोलियो आपका शेयर मार्केट से रिलेटेड हो सकता है, इंश्योरेंस से रिलेटेड हो सकता है, एसेट से रिलेटेड हो सकता है, उसमें रिस्क मैनेजर बन सकते हो। चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर जिसको हम सीएफओ भी बोलते हैं, साथ के साथ एक्सटर्नल एंड इंटरनल ऑडिटर भी बन सकते हो। अब इंडिया के अंदर ऑडिट करने के लिए चार्टेड अकाउंटेंट होना बहुत जरूरी है, लेकिन इंडिया के बाहर आप ये ऑडिटर बन सकते हो। टैक्स अकाउंटेंट बन सकते हो, टैक्स का कंसल्टेंशन दे सकते हो, ग्रुप अकाउंटेंट बन सकते हो, बिजनेस एनालिसिस रिसर्चर बन सकते हो कि बिजनेस के अंदर क्या, जिसे हम बीडी भी बोल देते हैं। इसी तरीके से आपका इंसॉल्वेंसी पार्टिसिपेटर, जो कंपनी इंसॉल्वेंट हो जाती है उसको किस तरीके से लिक्विडेट किया जाए उसके अंदर भी आप हो सकते हो। तो ये कुछ आप स्पेशलाइजेशन, जैसे मैं बहुत सिंपल तरीके से अगर आपसे बोलूं कि अगर सीए करते हो तो क्या बन सकते हो, एक अकाउंटेंट बन सकते हो, टैक्सेशन फील्ड में जा सकते हो, तो ऐसे ACCA करके आपके लिए ये फील्ड अवेलेबल है। अब बात करें सर आपके लिए जॉब कहां कहां अवेलेबल है। अगर हम जॉब की बात करें तो सर जॉब आपके पास इन सेक्टर में अवेलेबल होता है। आप बैंकिंग सेक्टर में जा सकते हैं जॉब के लिए, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में भी जा सकते हैं, क्योंकि आज के टाइम पे इंस्टीट्यूट भी एक बहुत एक तरीके से इंडस्ट्री बन के आया है, तो वहां पे भी जरूरत पड़ सकती है आपकी। प्रोफेशनल सर्विस फर्म, जैसे आपका बड़े-बड़े फर्म प्रोफेशनल सर्विस प्रोवाइडेड करती है, जैसे बिग फोर हो गया। बिग फोर में क्या होता है सर, जैसे जो बहुत बड़ी चार कंपनी है ना हिंदुस्तान की, जो सभी कंपनी की मेन अकाउंटिंग करती है, उसे प्रोफेशनल बॉडी के अंदर रखा जाता है। और बिग फोर में जैसे हो गया केपीएमजी, जैसे हो गया डिलॉयट, जैसे हो गया पीडब्ल्यूसी, जैसे हो गया ई एन वाई, तो ये सारे फर्म के अंदर आपकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे फर्म होते हैं, जैसे मैकेंजी हो गया, जो कि एक कंसल्टेंट देते हैं, यानी बड़ी-बड़ी कंपनी, जैसे अगर मेरे पास खूब सारा पैसा है तो बस मैं ये जानना चाहता हूँ इस पैसे का मैं कहाँ उपयोग करूँ, कोई ऐसा एक्सपर्ट बता दे जिससे मेरा रिटर्न अच्छा हो जाए, बदले में उसकी हम फीस देते हैं। तो ऐसे फर्म जो कि ये कंसल्टेंट करते हैं उसको कंसल्टेंसी फर्म बोला जाता है या सर्विस में।
शेयर्ड सर्विस सेंटर, आप बहुत सारे शेयर्ड सर्विस सेंटर का मतलब होता है कि आपको बहुत सारे जगह, जैसे कि पार्ट आपको एलोकेट कर दिया जाता है सर्विस का। सर्विस का मतलब है आप अकाउंटेंट या फिर आप ऑडिटर या फिर आप टैक्स कंसल्टेंट, यही सब चीजें बन सकते हो। फाइनेंस अक्रॉस इंडस्ट्री, यानी फाइनेंस आप कर सकते हो, डिपार्टमेंट अक्रॉस इंडस्ट्री, अकाउंटिंग कर सकते हो, प्रॉफिट एंड लॉस बना सकते हो, कैश बुक बना सकते हो, परचेज बुक बना सकते हो, और आईएफआरएस की पूरी नॉलेज आपको मिलती है इसमें। आपको मल्टीनेशनल कंपनीज, इसमें तो बट ऑब्वियस है कि सबसे पहले जो अपॉर्चुनिटी आती है इन कंपनी में आती है, क्योंकि ये कोर्स जो है वो है यूके का और इंडिया में रिकॉग्नाइज है और बाहर भी इसी तरीके से रिकॉग्नाइज है। तो आप अगर कोई एमएनसीज कंपनी इंडिया में आती है और आने वाले टाइम में बहुत सारे, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल एप्पल आ चुका है इंडिया के अंदर, तो इन कंपनी को ACCA वाले पर्सन की रिक्वायरमेंट होती ही होती है। इसके बाद कह रहे हैं कंसल्टेंसी कंपनी, मैंने बता ही दिया, मिड साइड आउट आउटसोर्सिंग फर्म, ये जैसे कि आपका बहुत सारी ऐसी कंपनी है भारत के अंदर जो कि जैसे एक्सेंचर है, एक्सेंचर नाम से कंपनी है, आप गूगल करोगे मिल जाएगा, जो बाहर की अकाउंटिंग लेते हैं और इंडिया से अकाउंटिंग करके उनको भेज देते हैं। तो बाहर की अकाउंटिंग, फॉरेन की अकाउंटिंग लेके करके भेजना, तो उस सिचुएशन में वहां पे भी आप कर सकते हो। तो ये तो हो गई हमारी बात किस चीज की सर, हमें क्या-क्या बनेंगे और क्या-क्या चीजें होंगे। मैं सारी चीजें डिटेल बता दूंगा, करना है ना करना है वो आपके ऊपर पूरा डिपेंड करेगा। सर आगे क्या है सर, आप इसको करके जैसे कि करियर अपॉर्चुनिटी देखो, एक्सेस 76 अप्रूव्ड एम्प्लॉयर, यानी जो ACCA के पास होता क्या है, नॉर्मली du के पास प्लेसमेंट होते हैं, तो du आ, अपने पास बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनी को बुलाती है और बोलती है हमारे ये स्टूडेंट है, इनको आप अपने पास जॉब पे रखिए। सेम चार्टेड अकाउंटेंट का भी होता है, सेम आईआईटी का होता है, बिल्कुल सेम उसी तरीके से आपने कई बार मूवी में देखा होगा कि लास्ट में कंपनी आती है और स्टूडेंट को लेके जाती है। तो इसी तरीके से इनके छिहत्तर सेवेंटी सिक्स हंड्रेड प्लस कंपनी इनसे टाई अप कर रखा है कि हमें रिक्वायरमेंट है। इसके बाद सर एनहांस आपके नॉलेज स्किल सारी चीजें एनहांस हो जाती है और इसके अंदर आपको तीन लेवल में एग्जाम देना होता है, हम सब बातें करेंगे धीरे धीरे। सर नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, टोटल जो डेटा निकल के आया है वो पांच लाख दो सौ बासठ स्टूडेंट है और इनके सेंटर कितने हैं, 104 सेंटर है, जिसमें से एक सेंटर इंडिया में भी है। मेंबर कितने हैं, कितने ACCA बन चुके हैं, तो दो लाख तिरतालीस हजार पांच सौ उनचास। तो आप एक बात सोचिए कि इतने सारे पॉपुलेशन, 5 बिलियन की बोलते हैं पॉपुलेशन, उतने पॉपुलेशन में सिर्फ और सिर्फ 1 करोड़ भी नहीं, दो लाख ढाई लाख मान लो ACCA क्वालिफाइड हैं, जिन्होंने ACCA करा हुआ है 180 कंट्री के अंदर। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बताई। तो सर आपको क्या-क्या पता लग गया? आपको पता लग गया कि सर हम ACCA का मतलब क्या है, क्या काम करेगा, हमें क्या काम मिलेगा और हम क्या बन सकते हैं। आगे चलिए, अगर हम बात करते हैं सर इसके सब्जेक्ट्स के ऊपर, तो यहाँ पे सर मेन मुद्दे की बात है। अगेन मैं कहूँगा कि आपको करना है या नहीं करना ये टोटली डिपेंड ऑन you. मैं तो सारी चीजें बता सकता हूँ आपको जिससे आप अवेयर रहो, एटलीस्ट आप कभी परेशान नहीं हो कि हमें करना क्या है। एटलीस्ट ये तो पता है कि इतने ऑप्शन में से क्या करना है। अगर ये पता ही नहीं होगा ऑप्शन तो कैसे कर पाओगे। तो एक्सपीरियंस में आपका सबसे पहला होता है हमारा पहले फर्स्ट नॉलेज लेवल होता है। तीन लेवल है, जैसे कि हमारा bcom के अंदर भी तीन ईयर होते हैं, first year, second year, third year. तो वहां पे कोई ऐसा स्पेसिफिक हम डिवाइड नहीं करते, ये है हम सभी को इक्विवेलेंट मान के पढ़ाई करते हैं। ऐसे यहाँ पे तीन लेवल है, that is पहला है आपका अप्लाइड नॉलेज। अप्लाइड नॉलेज का मतलब यहाँ पे क्वालिफिकेशन वगैरह सारी चीजें मैं बताऊंगा। अप्लाइड नॉलेज के बाद इसके अंदर चार सब्जेक्ट्स के आपको पेपर देना है। और एक बहुत मजे की बात, इसके एग्जाम ऑन डिमांड दिए जा सकते हैं, जैसे कि आपको जब भी लगता है कि आप पेपर दे सकते हो और वन बाय वन एग्जाम की प्रिपरेशन करके भी दे सकते हो। मुझे लगता है मैंने एक बिजनेस एंड टेक्नोलॉजी पेपर बहुत अच्छे से तैयार कर लिया है, इसका पेपर दे देना चाहिए। तो इनकी फीस भरोगे और पेपर आप दे सकते हो, ऑन डिमांड होता है ये। इसके बाद मैनेजमेंट अकाउंटिंग आपने जो bcom कर चुके हैं उन्होंने सेमेस्टर में पढ़ा होगा। फाइनेंशियल अकाउंटिंग वही एफए जो कि आप पढ़ते आए हो सेमेस्टर वन में। तो ये हो गया हमारा कौन सा सर, ये हो गया हमारा पहला लेवल। जैसे दूसरे लेवल पे जाओगे लेवल नंबर टू पे, तो वो थोड़ा सा आपका अप्लाइड स्किल हो जाएगा, थोड़ा टफ करेंगे इसको। इसके अंदर आपको कॉर्पोरेट एंड बिजनेस लॉ पढ़ाएंगे जो कि ऑलरेडी bcom में आप पढ़ चुके हो, कंपनी लॉ और business industrial law. Performance and management पढ़ाएंगे, ये आपके लिए न्यू होगा, bcom में नहीं पढ़ा। टैक्सेशन आप bcom में पढ़ चुके हो। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एफआर ये नहीं पढ़ा bcom में। ऑडिट एंड इंश्योरेंस ये भी नहीं पढ़ा, थोड़ा बहुत पढ़ रखा है ये। और इसका फाइनेंशियल मैनेजमेंट एफएम जिसको हम बोलते हैं, ये भी आपने पढ़ा हुआ है, कहाँ पे, bcom लेवल पे। तो मजे की बात, आपके बहुत सारे सब्जेक्ट मिलते जुलते हैं। पहले आपने जैसे ही यहाँ पे क्लियर किया अप्लाइड नॉलेज, अप्लाइड नॉलेज के बाद आपको क्लियर करना होगा स्किल, और इसके बाद लास्ट लेवल होता है जहां पे आपको चार पेपर, यहाँ पे पेपर के अगर देखें तो यहाँ पे कितने एग्जाम हो गए हमारे, चार हो गए सर, एक दो तीन, सॉरी तीन एग्जाम हो गए। यहाँ पे कितने हो गए, तीन, यहाँ पे कितने हो गए, चार, एक दो तीन चार पांच छह एग्जाम यहाँ पे हो गए, तो छह और तीन नौ, और यहाँ पे चार एग्जाम है, एक दो और इसमें से कोई भी दो ले लो तो चार, तेरह एग्जाम है टोटल। कहता है स्ट्रेटेजिक बिजनेस है, स्ट्रेटेजिक बिजनेस रिपोर्टिंग है, एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट है इसके अंदर, या फिर आप एडवांस परफॉर्मेंस या एडवांस टैक्सेशन या इन मतलब के कोई भी दो ऑप्शन टिक करना है इन चार पेपर में से। तो इतने पेपर जैसे ही आप पास करोगे तो आपको डिग्री मिल जाएगी, that is ACCA। लेकिन रुकिए, इसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंटरेस्टिंग ये है कि सर ये टेंथ के बाद भी हो सकता है, ट्वेल्थ के बाद भी हो सकता है, ग्रेजुएशन के बाद भी हो सकता है, सीए के बाद भी हो सकता है, सीएमए के बाद भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे ACCA ने क्या बोला है, जो सब्जेक्ट अगर आपने लाइफ में कभी भी पढ़ लिया है उसका दोबारा एग्जाम हम लेने की जरूरत नहीं समझते हैं। तो अगर आप ट्वेल्थ के बाद करते हो तो आपके एग्जाम नंबर बढ़ जाएंगे, मतलब सारे ही एग्जाम देने हैं आपको। अगर आप bcom के बाद करते हो तो आपको कम एग्जाम देने पड़ेंगे। अगर आप एमबीए के बाद करते हो तो और कम, सीए के बाद करते हो तो और कम। तो कौन-कौन से एग्जाम देने हैं, अब मेन पॉइंट्स जो आपको देखना है, जो रिलैक्सेशन तेरह पेपर से आपके पेपर देखो कितने कम रह जाएंगे। अगर आपने हाई स्कूल पास किया है तो आपको पूरे तेरह एग्जाम, जैसे कोई बच्चा बोलता है यार मैं ट्वेल्थ के बाद ही मेरे को सूटेबल लग रहा है, मैंने बहुत रिसर्च किया, उसको पूरे तेरह लेवल देने, तेरह एग्जाम देने पड़ेंगे। लेवल वन में तीन, लेवल सिक्स और लेवल थ्री में आपका फोर एग्जाम देना पड़ेगा। अगर आपने बीबीए और एमबीए कर लिया तो दस एग्जाम देने, यानी तीन एग्जाम छूट गए। तीन एग्जाम कौन से छूट गए sir? BT M A F A, यानी बीटी एम ए एफ ए, यानी लेवल वन देना ही नहीं है। अगर आपने बीबीए कर रखा है, एमबीए कर रखा है तो नो नीड टू आपको लेवल वन देना है, सीधा लेवल टू और लेवल थ्री, जो कि आपके पेपर बनते हैं कितने, छह और चार दस पेपर, यानी आपके पूरे तीन पेपर एग्जाम्प्ट हो जाते हैं। सर bcom ग्रेजुएट, आप सभी ने अगर du से bcom करा हुआ है तो स्पेशली उनको प्रिविलेजेस मिलता है। तो अगर आपने bcom ग्रेजुएट हो तो आपके एग्जाम हो जाते हैं आठ। इसका मतलब सर यानी ये जो लेवल वन है ये तो देना ही नहीं है, इसके साथ साथ लेवल टू के अंदर भी कुछ पेपर एग्जाम्प्ट हो जाते हैं, जैसे टैक्स और लॉ, यानी आपको ना तो ये लॉ का पेपर देना है ना ही टैक्स। तो अब आपके पेपर बच गए कितने सर, एक दो तीन चार, और यहाँ पे चार, आठ पेपर ये बच गए। मेरे समझ से एफएम को भी एग्जेम्प्ट कर देना चाहिए था क्योंकि आप पढ़ चुके हो, तो नहीं किया इन्होंने एग्जेम्प्ट। अच्छा सर, अगर आप आईपीसीसी सिर्फ करते हो, bcom नहीं करते हो, तब भी आपका यही रहने वाला है। लेकिन अगर bcom के साथ अगर आप आईपीसीसी कर लेते हो तो आपको सात पेपर नहीं दे रहे तेरह में से, यानी लेवल वन तो आपको देना ही नहीं है। लेवल टू के अंदर भी देखा जाए तो लॉ और टैक्स तो गया ही, साथ के साथ ऑडिट और एफएम भी चला जाता है। एफएम है कहां गया भाई, एफएम टैक्स एंड सॉरी हाँ टैक्स और ऑडिट भी चला गया। तीन पेपर, छह पेपर एग्जाम्पशन मिलेगा ना, हाँ तीन छह ठीक है। टैक्स एफएम फिर भी स्टिल आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर आपने bcom प्लस आईपीसीसी कर रखा है, आईपीसीसी क्या होता है सर? ये होता है आपका सीए के अंदर भी तीन लेवल होते हैं, फाउंडेशन, आईपीसीसी और फाइनल। पहले आईपीसीसी नाम था, अब उसका बदल के इंटर कर दिया गया है। तो ये लेवल आपको करने हैं, यानी अब आपको पेपर कितने देने हैं, एफएम का देना है जो बहुत आसान है, bcom में आपने पढ़ा है और अगर मुझसे पढ़ा है तो आपको पता लगा होगा कि कितना ईजी है। और एक पेपर ये हो गया दो, और एक पेपर परफॉर्मेंस, तो तीन पेपर यहाँ, चार यहाँ, सिर्फ सात पेपर देना है। अगर आप सीएमए कर लेते हो तो आपको छह एग्जाम देने हैं। यहाँ पे एफएम एग्जाम को एग्जेम्प्ट कर दिया पहले वाले के साथ। अगर सीएमए करते हो आप इंडिया एसोसिएशन, मतलब पांच साल हो गए सीएमए में, तो छह एग्जाम। अगर आपको पांच साल नहीं हुए नंबर ऑफ एग्जाम, तो यहाँ पे आपको चार ही एग्जाम देने हैं, तो यानी नौ पेपर यहाँ पे एग्जाम्प्ट हो जाते हैं। अगर आपने जैसे कि सीए या सीएमए दोनों लगभग लगभग मान के चलो सेम तो नहीं कहेंगे, अलग है, तो अगर आप पांच साल पुराने हो चुके हैं सीएमए में तो आपको पेपर देने पड़ेंगे सिर्फ चार। अगर पांच साल पुराने नहीं हुए, पांच साल से ज्यादा नहीं हुए, तो आपको छह पेपर देने पड़ेंगे। और अगर आप सीए हो तो आपको चार पेपर यानी फाइनल वाला तो हर किसी को देना ही पड़ेगा। तो ये थे हमारे कुछ सब्जेक्ट और कुछ एग्जाम्पशन जो कि आपको समझ में आएगा होगा कि कैसे पढ़ना है। आगे चलिए सर, इसके बाद क्या जानना चाहोगे सर? इसके बाद जानना चाहोगे सबसे मेन थिंग आपका हमारी तनख्वाह कितनी लगेगी और वर्क एरिया मैंने पहले ही डिस्कस कर लिया, business study, accounting, finance, planning, budgeting, performance and cost management, business strategy, ये सारे आपके क्या हैं सर? ये सारे के सारे आपके हैं। सैलरी की बात करें तो इंडिया के अंदर एवरेज सैलरी दस लाख रुपए है। अब मैं सबसे पहले बात कर दूं सैलरी की, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर जॉब लगेगी कि नहीं लगेगी, अनसर्टेन है। तो मैं सिंपल सी बात करूं ना, एक सीए जो चार्टेड अकाउंटेंट आज बन चुका है और उसकी सैलरी आज पचास हजार रुपए भी मिलना मुश्किल है, और एक सीए जो चार्टेड अकाउंटेंट बन चुका है उसको दो लाख रुपए महीने भी बड़े इजीली से मिल रहे हैं, और एक bcom ग्रेजुएट बंदा उसको पंद्रह हजार की भी जॉब मिलनी मुश्किल है, और एक बंदा bcom जो ग्रेजुएट है उसको एक लाख रुपए महीने भी आराम से सैलरी मिल रहे हैं। Totally depend on your skill, आपका कम्युनिकेशन क्या है। कम्युनिकेशन का मतलब बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि कम्युनिकेशन का मतलब अंग्रेजी से है, अंग्रेजी से नहीं है मेरे भाई। कम्युनिकेशन का मतलब होता है कि आप बातों को कितनी अच्छे से रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं, चाहे आपका कोई भी भाषा हो उससे फर्क नहीं पड़ता। किस अकॉर्डिंग आप ज्यादा से ज्यादा एक्सप्लेनेशन कितने बेटर तरीके से दे पा रहे हैं, उनके जवाब कैसे दे रहे हैं इंटरव्यू में, टोटल डिपेंड ऑन ये। और किस ऑर्गेनाइजेशन में आपकी जॉब लगती है, टोटल इसके ऊपर रहेगा आपका सैलरी। वैसे नॉर्मली एवरेज निकाला जाता है कि भैया दस लाख रुपए आपको साल का सैलरी, यानी महीने का अगर आप मानते हो तो दस लाख को अगर मैं डिवाइड कर दूं, क्योंकि हम इस लेवल कई बार ऐसा होता है कि हमें महीने का भी जानना है, तो महीने का आपका एटी थ्री थाउजेंड रुपीज लगभग पड़ा। और ग्लोबल में आपको ज्यादा मिल जाता है क्योंकि वहां पे मिलता है आपको in the form of dollar, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो अगेन कहूंगा ये एक एवरेज है, ये मत सोचना मैंने किया और मेरे को दस लाख नहीं मिला तो भैया सर ने तो बोला था और सर ने हमें डुबा दिया, तो वो सारी चीजें। तो मैं अगेन कहना चाहूंगा, मैं सिर्फ अपॉर्चुनिटी बता रहा हूं। हाँ, ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है आज के टाइम पे। सीए के बहुत सारे स्टूडेंट इस लेवल पे शिफ्ट हो रहे हैं धीरे धीरे, क्योंकि यहाँ का रिजल्ट परसेंटेज बहुत ज्यादा है और इजी है और आप जॉब के साथ साथ कर सकते हो और आपको एक अच्छा पैकेज भी मिल जाता है इसमें आपको नॉर्मल लाइफ में। तो जिन बच्चों ने bcom ग्रेजुएट किया है उनको तो कम एग्जाम देने हैं, ग्रेजुएट वाले बच्चों के लिए तो देखो आ, तीन और दो पाँच, पाँच पेपर हमारे एग्जेम्प्ट हो जाते हैं, तो वो बाकी के पेपर देंगे। तो वो ध्यान रखिए कि आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सर कैसे कैसे करना है तो मैं बता दूं आपको सर, ACCA आ, काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट है, लेकिन जो मैंने देखा मैंने जाना उसके अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत देखो मैं अगेन कहूँगा तो सिर्फ मैंने पूछा, फ़ोन पे बात किया, बाकी सारी चीज़ें पैसे आपके हैं, आपको बहुत अच्छे से उनसे पूछना है, उनके फैकल्टी को पूछना है, सारी चीज़ें करके फिर करना है। पहला अगर मैं बताऊं रजिस्ट्रेशन फीस, इसके कोचिंग की भी फीस होती है, मैं सिर्फ बता रहा हूं जो कि इंस्टीट्यूट को जाएगा। इसके अलावा जितने सब्जेक्ट्स आपने देखे उसके ट्यूशन लेने पड़ेंगे, उसकी फीस मैं पूरा खर्चा भी बता देता हूं। तो सर पहले रजिस्ट्रेशन में आपको बानवे सौ पचास, लेकिन एक इंस्टीट्यूट है जो कि सीधा ACCA से टाई अप है, जो कि है प्लूटस। प्लूटस स्टूडेंट के लिए वहां पे थोड़ा सा फीस 50% मतलब लगभग लगभग वेव ऑफ टाइप का वहां पे हो जाता है, 50 मतलब काफी सारी फीस एनुअल सब्सक्रिप्शन में वहां पे कम हो जाता है। तो ये सारे हमारे नॉलेज लेवल पे आपके इतने पैसे जाएंगे, स्किल लेवल यानी दूसरे लेवल पे ये जाएंगे, और फाइनल लेवल पे बीस हजार के आसपास जाने वाला है आपका। तो ओवरऑल ये आपकी फीस हो गई जब आप रजिस्ट्रेशन कराओगे। सर इसके एग्जाम कहाँ देने होंगे? इसका एग्जाम इंडिया के अंदर ही होगा, आपके नियर बाय सेंटर पड़ेगा। ऑनलाइन एग्जाम का ज्यादा प्रोविजन होता है, इसके अंदर एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सर इसके साथ साथ कोचिंग का कितना खर्चा आ जाता है? देखो कोचिंग सेंटर का खर्चा मैं बताऊं तो हमने देखो अपन ने bcom में तो हम आपकी मजबूरी समझ रहे हैं, लेकिन बहुत सारी जगह आप जो प्रोफेशनल काम करते हैं उनको अपनी फीस प्रॉपर तरीके से लेते हैं। तो मैं मान के चलो इसके अंदर आप ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस, अगर आप यहाँ पे फ़ोन नंबर मैंने इसलिए डाल दिया है क्योंकि डायरेक्टली ये पूरी चीज़ें आपको करना है या नहीं करना है मैटर ही नहीं है सर। आप एक बार उनसे पूछो, क्योंकि ये यहाँ पे हेड है प्लूटस में और उनका नंबर है ये, और वो आपको सारा बता देंगे भैया क्या है। सेमिनार ले लीजिए, वेबिनार ले लीजिए, कोचिंग ऑफलाइन जाके देख लीजिए, ऑनलाइन जो भी इनका चीज़ें होगा, इस नंबर को नोट करके आप इससे कंसर्न कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कोचिंग की फीस एक लाख भी हो सकती है, दो लाख भी हो सकती है, तीन लाख, डिपेंड ऑन के आप कौन कौन से सब्जेक्ट्स की कोचिंग ले रहे हैं। तो ये ओवरऑल क्या था हमारा सर ACCA. अब अगला कंक्लूजन पे पहुंचते हैं, सर ये हमें करना बेटर है या नहीं है? मेरा मानना है आपको करने में अगर मान लेते हैं इसमें आपके तीन लाख रुपए भी लग रहे हैं तो मेरे हिसाब से वेस्ट ऑफ मनी नहीं होगा और ना ही वेस्ट ऑफ टाइम होगा। एक आपके एजुकेशन में चीजें एड ऑन हो जाएगी और आपको जॉब बड़े इजीली मिल जाएगा। सर पेबैक टाइम इसका देखिए आप क्या है, आप एक साल से कम समय में अपनी सारी फीस को क्या कर सकते हो, रिकवर कर सकते हो। अगर मान लो लेट्स सपोज कि आपके तीन लाख रुपए लग गए, तीन लाख रुपए आपके अगर दस लाख रुपए की सैलरी लगती है साल की, तो आप तो एक साल से अंदर, तो मैं बोलूंगा एजुकेशन पे खर्च करने से पीछे मत हटिएगा। bcom लेवल पे जो हमने पढ़ाई करी ठीक है, हमने कर लिया, अब आने वाले टाइम में आपको अच्छे से पढ़ना। और एक चीज आपने नोटिस किया यहाँ पे, नोटिस जो बच्चे नए देख रहे होंगे सर सब्जेक्ट्स वही सारे लगभग लगभग आ रहे हैं जो कि bcom के अंदर हैं, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। तो जो बच्चे अभी नए सेमेस्टर वन का हो, टू का हो, थ्री का हो, फोर का, कोई भी देख रहा हो तो वो जरूर देखेगा भैया इन सारे सब्जेक्ट्स को हमें बहुत हल्के में नहीं लेना, आप पढ़ाई नहीं करते तो मन लगा के पढ़ना है और उसके बाद फिर आपको आगे अच्छा अपॉर्चुनिटीज अच्छे कोर्स में आपको मिल सकता है। तो बस आपको यही बताना था। इसी तरीके से सारी वीडियो की मैं सीरीज लेके आ रहा हूं और सीए पे डिस्कस करेंगे, सीएमए पे करेंगे, सीपीए पे करेंगे, सीएफए पे करेंगे, जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं उनके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद कंपैरिजन भी कर लेंगे कि भैया ये आपके लिए दोनों में ये कमियां हैं और ये अच्छाई है, चूज आपने करना है। तो मैं कॉन्टैक्ट नंबर हर केस में ऐसे पर्सन का दूंगा जो आपको बहुत अच्छे से गाइड कर पाए। तो now here आपका यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर गिवन है, आप देख सकते हैं, इनसे आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, चाहे WhatsApp पे कर ले, चाहे कॉल करके कर ले, अपॉइंटमेंट लेके कर ले, मिल जाएगी। तो होपफुली आप समझ पाए होंगे। टाइम वेस्ट मत करिएगा। आपके ये एक से दो, दो साल मान लेते हैं, दो साल में अगर आप ढाई साल आप क्लियर करते हो इसको, तो ये ढाई साल आपके लाइफ के जो bcom हो गए स्पेशली उनके कब निकल जाएंगे, दो से ढाई साल आपको महसूस और पता भी नहीं चलेगा। तो इस बात पे आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आपने bcom के पेपर के बाद अनसब्सक्राइब कर लिया था तो आपके लिए ही मुझे लाना पड़ा ये सीरीज। सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट।